नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, होली की भाई दूज फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाई जाती है। जिस प्रकार दिवाली के बाद भाई दूज मनाकर भाई की लंबी उम्र की प्रार्थना की जाती है और उसका तिलक किया जाता है, ठीक उसी प्रकार होली के बाद भी भाई का तिलक करके होली की भाई दूज मनाई जाती है, जिससे उसे सभी प्रकार के संकटों से बचाया जा सके। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे होली भाई दूज की कथा के बारे में, जो इस प्रकार है। एक बार एक नगर में एक बुढ़िया रहा करती थी। उसके एक पुत्र और एक पुत्री थी। बुढ़िया ने अपनी पुत्री की शादी कर दी थी। एक बार होली के बाद भाई ने अपनी माँ से अपनी बहन के यहाँ जाकर तिलक कराने का आग्रह किया। बुढ़िया ने अपने बेटे को जाने की इजाज़त दे दी। बुढ़िया का बेटा एक जंगल से गया, जहाँ उसे एक नदी मिली। उस नदी ने बोला, मैं तेरा काल हूँ और मैं तेरा ग्रास करूँगी। इस पर बुढ़िया का लड़का बोला, पहले मैं अपनी बहन से तिलक करा लूँ, फिर तुम मेरे प्राण लेना। इसके बाद वह आगे बढ़ा, जहाँ उसे एक शेर मिला। बुढ़िया के बेटे ने शेर से भी यही कहा। इसके बाद उसे एक सांप मिला। उसने सांप से भी यही कहा कि पहले मैं अपनी बहन से तिलक करा लूं, फिर तुम मुझे डस लेना। जिसके बाद वह अपनी बहन के घर पहुंचता है। उस समय उसकी बहन सूत काट रही थी और जब वह उसे उसका भाई बुलाता है तो वह उसकी आवाज़ को अनसुना कर देती है। लेकिन जब भाई दोबारा आवाज़ लगाता है तो उसकी बहन बाहर आ जाती है। इसके बाद उसका भाई तिलक कराकर दुखी मन से चल देता है। इस पर बहन उसके दुख का कारण पूछती है और भाई उसे सब बता देता है। तब बुढ़िया की लड़की कहती है कि रुको भाई, मैं पानी पीकर आती हूँ। और वह एक तालाब के पास जाती है, जहाँ उसे एक बुढ़िया मिलती है और वह उस बुढ़िया से अपनी इस समस्या का समाधान पूछती है। इस पर बुढ़िया कहती है कि यह तेरे पिछले जन्मों का कर्म है जो तेरे भाई को भुगतना पड़ा। अगर तू अपने भाई को बचाना चाहती है तो इस पर बुढ़िया कहती है कि उसकी एक बहन है, जब वह उसे गालियां दे और उसकी शादी होने तक वह हर घात को टाल देती है तो तेरा भाई बच सकता है। इसके बाद वह अपने भाई के पास जाती है और कहती है कि मैं तुझे घर छोड़ने चलूँगी। और वह शेर के लिए मांस, सांप के लिए दूध और नदी के लिए ओढ़नी लाती है। इसके बाद दोनों आगे बढ़ते हैं। रास्ते में उन्हें पहले शेर मिलता है तो उसकी बहन शेर के आगे मांस डाल देती है। उसके बाद आगे सांप मिलता है, जिसके बाद वह बुढ़िया की लड़की उसे दूध दे देती है। इसके बाद नदी मिलती है, जिस पर वह ओढ़नी डाल देती है।
इस तरह वह बहन अपने भाई को बचा लेती है। जिस प्रकार वह दोनों भाई बहन साथ साथ रहे, वैसे सभी भाई बहन सदा खुश होकर साथ साथ रहें। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।